Hello friends, Surin solid constructions में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सूजा सुरीन और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिज़ाइंस जो बने होते हैं बिल्कुल ही कम स्पेस पर और आपको हेल्प करता है आपके नए घर बनवाने में। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अगर आपने पहली बार ये चैनल देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, आज का जो प्लान है वो 36 बाई 45 फीट के एरिया पर बना हुआ है। देख सकते हैं आप कितनी खूबसूरती से बना हुआ है ये प्लान। चार बेडरूम बना हुआ है इसमें, एक किचन है, पूजा रूम है और जो हॉल है वो भी काफ़ी स्पेशियस है। स्क्वायर, लगभग स्क्वायर शेप का ये आपका जो प्लान है। अगर आपकी ज़मीन हल्की स्क्वायर शेप की आपको मिल जाती है तो आपके लिए सबसे बेस्ट थिंग होती है। और ये जो ज़मीन है आपके पास, जिसका प्लॉट एरिया जो है 1600 स्क्वायर फीट है, जो हमारा प्लॉट है वो ईस्ट फेसिंग है। और जब आपका प्लॉट ईस्ट फेसिंग हो तो सारे प्रॉब्लम्स यहीं पर सॉल्व हो जाते हैं, क्योंकि वास्तु का जो सही दिशा गेट के एंट्रेंस के लिए माना जाता है वो ईस्ट और नॉर्थ साइड होता है। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं प्लान की तरफ। तो ज़मीन को देख सकते हैं आप, हमने सबसे पहले जो है तीन तीन फीट की आगे ज़मीन छोड़ रखी है। उसके बाद जब आप घर के और एंटर करते हैं, जो अपना मेन गेट है वहाँ से जब आप एंटर करते हैं तो आपको लेफ़्ट साइड में स्टेयर्स दिख रहे होंगे। लेफ़्ट साइड में जो स्टेयर्स है वो तेरह फीट नौ इंच बाई सात फीट पाँच इंच में बना हुआ है। एंट्रेंस के जस्ट बगल में राइट साइड में आपको किचन दिख रहा होगा जो कि है दस फीट बाई नौ फीट का। और जो स्टेयर्स है उसके जस्ट बगल में आपको एक बेडरूम दिख रहा होगा जिसको आप एज अ गेस्ट बेडरूम भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि 10 फीट 3 इंच बाई 12 फीट 5 इंच का है। किचन जो है हमारा, वो किचन के जस्ट बगल में आपको पूजा रूम मिल जाएगा जो कि 10 फीट बाई 6 फीट का है। और उसके बाद आपको ड्राइंग डाइनिंग एरिया जो मिल रहा है वो काफ़ी स्पेसियस है, 21 फीट 6 इंच बाई 17 फीट का। उसके बाद लाइन से आपके जो वेस्ट साइड में है तीन बेडरूम्स आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे बड़ा जो हमारा मास्टर बेडरूम है वो 12 फीट 3 इंच बाई 12 फीट 5 इंच का है, जिसके साथ हमारा अटैच टॉयलेट दिया हुआ है जो कि 4 फीट बाई 6 फीट 5 इंच का टॉयलेट है। ये जो घर बना है उसके लेफ़्ट साइड में, राइट साइड में, मतलब फ्रंट फेस जो आपका है वो छोड़ के तीनों तरफ से घर ऑलरेडी बना हुआ है और इसके वजह से वेंटिलेशन का यहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम है। इसलिए हमने जो बेडरूम के जस्ट मास्टर बेडरूम के जस्ट बगल में जो टॉयलेट है उसकी वेंटिलेशन के लिए वहाँ पर वेंट छोड़ रखा है, जो आप देख सकते हैं दो फीट बाई आठ फीट का एक वेंट छोड़ा हुआ है। और ये जो आपका कॉमन बाथरूम है, जो कॉमन टॉयलेट आपको दिख रहा होगा, वहीं पर ये वेंट जो है वो छोड़ा हुआ है। उससे क्या होगा, जो बेडरूम है, दोनों बेडरूम और जो बाथरूम है, सबका जो वेंटिलेशन का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जो दूसरा बेडरूम है बारह फीट तीन इंच बाई ग्यारह फीट का है और जो तीसरा बेडरूम है वो जो लास्ट कॉर्नर पे है उसकी जो है लेंथ है वो भी बारह फीट तीन इंच बाई ग्यारह दस फीट है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये प्लान किया गया है। काफ़ी स्पेशियस जो घर है वो बनाया गया है और काफ़ी सुंदर से इसे डिज़ाइन किया है। इसका जो फ्रंट व्यू है वो भी काफ़ी सुंदर से डिज़ाइन किया गया है, लेकिन ये जो है इंटरनल पार्ट का जो प्लान था इसलिए हमने बस इसे यहाँ पर इतना ही दिखाया। अगर आप कहेंगे तो इसका फ्रंट व्यू और एलिवेशन व्यू जो है, साइड का एलिवेशन व्यू भी हम आपको वीडियो में दे देंगे। फ्रेंड्स आपको ये प्लान कैसा लगा है हमें लिखकर ज़रूर बताएं और अगर आपको भी अपना घर बनवाना है और आपके पास भी कोई प्लॉट है और आप चाहते हैं कि उसे हम design करें तो आप कमेंट में हमें प्लॉट एरिया और डायरेक्शन जिस तरह जिस हिसाब से आपका प्लॉट प्लॉट का लेंथ ब्रेंथ है वो कमेंट करके हमें बता सकते हैं और आपको उसमें कितने बेडरूम्स की नीड है, कितना स्पेस में चाहिए आपको, कितना स्पेसेस चाहिए, ये सब आप हमें बता सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching.